सात करोड़, ये किसी छोटे मोटे देश की जनगणना या पॉपुलेशन की बात नहीं कर रहे। इस समय भारत में कितने Demat accounts हैं उनका अकाउंट है ये। 6.97 crore overall demat account का अकाउंट है मई इकतीस तक का। और अगर थोड़ा सा मैथ किया जाए तो ये पता लगता है कि पिछले एक साल में हर महीने ऑन एवरेज तेरह लाख नए Demat Account खोले गए हैं। इसका मतलब हर trading सेशन के अगर हिसाब से, जो कि 20 के करीब होते हैं, ये देखा जाए तो करीब पैंसठ हज़ार पैंसठ हज़ार नए Demat Account हर रोज़। तो बहुत बड़े बड़े नंबर्स हैं ये। लेकिन एक्चुअल में हुआ क्या है एक साल में, क्या क्या स्पेसिफिकली किस किस राज्य ने क्या क्या ग्रोथ देखी है, इंडिया में इनफ्लो कितना हो रहा है, सेंसेक्स निफ्टी को ये कहाँ लेके जा रहे हैं, ये सब कुछ इस वीडियो में नंबर्स के साथ जो BSE और एनएसई के ऑफिशियल अकाउंट्स हैं उनके साथ समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पिछले एक साल में पूरा stock market करीब अलग अलग जो इंडेक्स है 68 टू 70 परसेंट के गेन के साथ ऊपर गया है। मतलब ऑलमोस्ट 70 परसेंट इम्प्रूवमेंट देखा है इंडेक्स वैल्यू ने पिछले एक साल में। ये बहुत बड़ा सर्टेन लेवल पे नंबर है। लेकिन जब पिछले साल मार्च अप्रैल के जो समय की बात है, जब हू ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने Covid को पेंडेमिक, ग्लोबल पेंडेमिक डिक्लेयर किया था, तो एक टाइम तो मार्केट ध्वस्त हो गई थी। सब लोग stock market से दूर भागने लग गए थे, स्टॉक को बेच के, एग्जिट करके, होल्डिंग्स निकल के अपना लाइफ चलाने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन वो वापस ही नहीं आए, साथ में और भी हज़ारों लाखों लोगों को लेके आए थे। तो पिछले चौदह महीनों में ये नंबर बारह से पंद्रह लाख नए निवेशक हर महीने के हिसाब से देखा है। तो BSE के सीईओ आशीष कुमार चौहान का कहना है कि ऐसा करीब सात करोड़ नए टोटल निवेशकों का नंबर आज तक मार्केट नहीं नहीं देखा। ज़्यादातर इसमें से Maharashtra से आते हैं 25 परसेंट ऑलमोस्ट जो Demat Account हैं Maharashtra से आते हैं। Gujarat से आते हैं करीब छियासी लाख Demat Account Gujarat से हैं। इसके अलावा भी हर राज्य का ब्यौरा अभी आपको हम बताएंगे, पहले यही कर लेते हैं। तो Gujarat के बाद है उत्तर प्रदेश, करीब 52.3 lakh investors. हालांकि उत्तर प्रदेश का पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है तो परसेंटेज के हिसाब से काफ़ी कम होगा, लेकिन फिर भी on a number point of view Uttar Pradesh काफ़ी आगे है, तीसरे नंबर पे है। फिर आता है तमिलनाडु 42.3 lakh, then there is Karnataka 42.2 lakh, almost उसके बराबर। Then आते हैं वेस्ट बंगाल से करीब उनतालीस पॉइंट पाँच लाख नए investors. दिल्ली में, दिल्ली बहुत छोटा शहर है लेकिन सैंतीस लाख, सैंतीस लाख, जी हाँ, thirty seven point three lakh investors demat account यहाँ से हैं। आंध्र प्रदेश छत्तीस लाख, राजस्थान है, मध्य प्रदेश, हरियाणा, तेलंगाना, केरला, पंजाब और बिहार। ये पूरी लिस्ट आपके स्क्रीन पे होगी कि कितने निवेशक, कितने Demat accounts कहाँ पे हैं। अगर हम eastern part of the country पे जाएं तो Assam को छोड़ के बाकी के सारे जो states हैं, मणिपुर, मेघालय, वो सबको मिला के करीब 1.7 lakh, लेकिन Assam अकेले के पास 7.6 lakh demat accounts हैं। एक और स्पेसिफिक फैक्ट बताते हैं, पूरे भारत के नक्शे में नीचे है अंडमान निकोबार, साथ में एक लक्षद्वीप भी है। लक्षद्वीप में है 480 Demat accounts. जी हाँ, इतना स्पेसिफिक नंबर है। अंडमान निकोबार में 9700, करीब 10,000 Demat accounts हैं। तो एक तरीके से पूरे भारतवर्ष में दिवाली हो रही है stock market को लेके। हर पर्टिकुलर स्टेट में कोई ना कोई इंप्रूवमेंट देखा है, जंप देखा है। और सिर्फ भारत में ही क्यों, बाहर का भी जो इन्वेस्टर है, निवेशक है, फॉरेन इन्वेस्टर है, वो भी भाग भाग के इंडिया में आ रहा है। बाकी बातें बाद में बताएंगे। जून इस महीने के पहले चार दिन में 8,000 crore का नया investment आया है जो फॉरेन करेंसी में है, मतलब फॉरेन investors का जो stock market में लगाते हैं। पिछले महीने की अगर बात करें तो पिछले महीनों में भी अच्छा खासा इनफ्लो देखा गया है। विड्रॉल भी निकालते भी हैं। मई में करीब 3,000 crore रुपया निकाला है, अप्रैल में करीब 10,000 crore रुपया प्रॉफिट के बाद निकाल लिया था इन्होंने। और अक्टूबर 20 से लेके मार्च 2021 तक इन्होंने करीब 1.97 lakh crore rupees Indian stock market में डाले हैं। तो आपको दिख रहा है ना कि हर तरफ stock market में पैसे का इनफ्लो आ रहा है, चाहे डोमेस्टिक इन्वेस्टर हो चाहे फॉरेन इन्वेस्टर। तो एक तरीके से stock market एक ऐसा एरिया बन चुकी है जहाँ पे सबको अमीर बनना है। लेकिन सबको stock market पे क्यों आ रहे हैं, ये भी जानना ज़रूरी है। देखिए, कुछ ना कुछ गवर्नमेंट पॉलिसीज़ होती हैं जिसके चक्कर में पहली चीज़ तो लोगों के पास बहुत लिमिटेड पैसा रहता है, जॉब्स की थोड़ी कमी चल रही है आजकल। तो जब जेब में थोड़ा पैसा कम है तो लोग चाहेंगे कि उस पैसे को घर बैठे बैठे ही किसी ना किसी तरीके से इम्प्रूव किया जाए। और बहती गंगा में हाथ धोना किसको पसंद नहीं है। जब पता है कि इंडेक्स और stock market ऊपर जा रही है, कुछ सेक्टर्स होंगे जो ऊपर जाएंगे, तो उसमें पैसा लगाएंगे तो अप्रिसिएशन तो आना ही है। और ऑनेस्टली ऐसा हुआ भी है। बहुत सारे लोग कम एजुकेशन को, education of stock market rather, मतलब stock market की कम समझ होने के कारण बावजूद भी अच्छा खासा रिटर्न कमा रहे हैं। तो ज़्यादातर यही हुआ है कि जब देखा है कि फिक्स डिपॉजिट्स का इंटरेस्ट रेट कम हो गया है, गोल्ड में महंगाई बहुत आ गई है, वॉलेटिलिटी भी बहुत आ गई है, रियल एस्टेट में कुछ बचा नहीं, बॉन्ड्स या कोई भी गवर्नमेंट स्कीम है उसमें रिटर्न्स की कमी बहुत दिख रही है। तो उस चक्कर में अब बचा क्या, अब बचा stock market है। तो इसीलिए बहुत सारे investors जिनके पास पैसा था वो stock market की तरफ, जो हमेशा डरते रहे थे stock market को जुआ समझते रहे हैं, बिल्कुल है नहीं जुआ, ऑब्वियसली ये बहुत कैलकुलेटेड साइंस है एक तरीके से। तो जो अभी तक इससे दूर रह रहे थे, परहेज कर रहे थे, अब stock market की तरफ अट्रैक्टेड हैं और पैसा लगा भी रहे हैं और रिटर्न भी कमा रहे हैं।
लेकिन अगर हम नंबर्स की बात करें Demat accounts को लेके तो आपको क्लैरिटी हो चुकी होगी होपफुली कि किस तरीके से इस दिवाली को मनाया जा रहा है। एवरी नूक एंड कॉर्नर, हर state, every state of the country is seeing an increase in the demat accounts. हम पंजाब से आते हैं तो पंजाब हालांकि बहुत पीछे है इन मामलों में, लेकिन पंजाब अकेले पंजाब ने भी कभी करीब 15.2 lakh investors demat account देखे हैं। तो सर्टेन लेवल पे देखा जाए तो this is a very good news और ये चलने वाला है कुछ समय तक, uh, मान के चलिए। बहुत सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं, मार्जिन रूल भी एक तरीके से इम्पैक्ट करता है stock market को ऊपर लेके जाने में, इसका भी एक अलग वीडियो है। लेकिन अभी के लिए जो जो सिचुएशन है बहुत पॉजिटिव दिख रही है। लेकिन हमारा आपको हमेशा कहना यही रहेगा कि आप जो भी करें stock market में investments, थोड़ा ध्यान से, थोड़ी समझ से कीजिए, किसी के कहने पे मत कीजिए। कोई स्टॉक, कोई टिप कहीं व्हाट्सएप पे, कोई एडवाइज़र से कहीं से भी मिल रहा है, अपना एनालिसिस ज़रूर कीजिए। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। होपफुली ये इन्फॉर्मेशन डेटा पॉइंट्स के साथ आपको अच्छी लगी हो। ये सारी न्यूज़ का सोर्स नीचे लिंक में भी डाला होगा, उसको भी पढ़ सकते हैं आप। अभी के लिए इतना ही। Take care, thank you so much, bye.